हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप लोगों के कई सारे क्वेश्चंस आ रहे हैं जब से आप लोगों को सुनने में आया है कि CTET की नोटिफिकेशन आ गई है और इकतीस तारीख से फॉर्म भरे जाएंगे। लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं, कौन कौन से कागज़ लगेंगे इसमें, ये तो कई लोगों ने अब तक पूछा है। और साथ साथ में एक जो नई चीज़ आ रही है निकल के, वो ये आ रही है कि क्या ये जो पचास परसेंट मार्क्स हैं बारहवीं में और ग्रेजुएशन में, इससे कम वाले फॉर्म भर सकते हैं या फिर नहीं भर सकते हैं। क्या हमको ये दसवीं और बारहवीं में या फिर ग्रेजुएशन में जो हमारे पचास से कम मार्क्स आए हैं, इसमें O B C, E W S या फिर ये जनरल जो है कैटेगरी, इनका कोई फ़ायदा होने वाला है फिर नहीं होने वाला है। और कई सारे लोगों ने ये भी क्वेश्चन किया है कि ये जो फार्म भरे जाएंगे इनसे पहले क्या हम अपना EWS सर्टिफिकेट बनवा लें, जिसमें हमें भारत सरकार के द्वारा दस परसेंट का आरक्षण दिया जाता है। आप लोगों के इन्फॉर्मेशन यानी कि सूचना के लिए आप लोगों को जानकारी दे दें कि आपका ये जो एग्ज़ाम है ये सिर्फ एक एलिजिबिलिटी टेस्ट है, इसमें आपको कोई भी आरक्षण नहीं दिया जाएगा। अगर आपको बयासी नंबर लाने हैं तो आपको लाने हैं, अगर आपको नाइन्टी नंबर लाने हैं, नब्बे नंबर लाने हैं तो लाने हैं, बस आप ये समझ लीजिए। तो जिन लोगों का ये क्वेश्चन था कि क्या E W S, O B C, general, S C, S T कोई आरक्षण इसमें मिलना है, तो भैया इसमें कोई आरक्षण आपको नहीं मिलना है। आपको जितने नंबर लाने हैं आपकी कैटेगरी में फिक्स कर देंगे नोटिफिकेशन में, आपको उतने ही नंबर लाने पड़ेंगे। इसमें कोई आपको EWS का आरक्षण नहीं मिलेगा। दूसरी बात यह है कि क्या बारहवीं और ग्रेजुएशन में पचास परसेंट मार्क्स होने ज़रूरी हैं, तो बिल्कुल आपके अगर पचास से कम है तो शायद आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे। अगर आपके forty nine point five seven eight nine है तो भी शायद आप फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे, क्योंकि इसमें साफ-साफ आपका दिया रहा होगा जब भी आएगा कि अगर आपके ग्रेजुएशन में पचास या फिर बारहवीं में पचास से कम है तो आप फॉर्म नहीं भर सकते हैं। उसके बाद में कई सारे डॉक्यूमेंट्स आपको तैयार करके रखने हैं अपने। अगर आपका कोई डॉक्यूमेंट्स है तैयार नहीं है या फिर कोई नाम में गड़बड़ी है, जैसे कि आधार कार्ड हो गया, तो आपको करेक्शन करवा लेना है जब तक, और आठ से दस दिन में करेक्शन होकर के आपको मिल जाएगा। और क्या करना है आपको, अगर आप पहली बार अपना एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा हबड़ तबड़ नहीं करना है, क्योंकि कई सारे लोगों ने आपको ये बता रखा होगा अब तक कि आपका जो है अगर आप जल्दी फार्म भर देंगे तो आपका एग्ज़ाम सिटी आपको नज़दीक मिल जाएगा। लेकिन जल्दी फार्म भरने का एक आपको नुकसान भी उठाना पड़ सकता है, और वो ये हो सकता है कि मान लीजिए आपने इकतीस को ही फार्म अपना भर दिया, उसके बाद में वेबसाइट में कोई दिक्कत आ गई, आपका फार्म नहीं भर पाया, फिर आपका फार्म पूरी तरीके से भर गया है, आपका एग्जाम हुआ पहली शिफ्ट में आपने देखा था जो हमारा प्रीवियस ईयर एग्जाम करवाया गया था इक्कीस और बाईस में, उसकी जो सेकेंड शिफ्ट थी उसको मतलब कि हटा दिया गया था, सबसे लास्ट में दो शिफ्टें कराई गई थी, कई सारी प्रॉब्लम आ गई थी सर्वर में। तो ये चीज़ जब है कि जब दो से चार शिफ्टें होती हैं तब जाके सर्वर और नेटवर्क पूरा जो है अच्छी तरीके से कनेक्ट हो पाता है। तो आप अगर ज़्यादा जल्दबाजी करेंगे तो आपको एनालिसिस होते हैं कि कैसा पेपर आ रहा है, कौन-कौन से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं, कहाँ से सीडीपी के क्वेश्चन आ रहे हैं, कहाँ से EVS के क्वेश्चन पूछे आ रहे हैं, कहाँ से मैथ्स आ रही है, कहाँ से साइंस आ रही है। इसका भी फ़ायदा आपको नहीं मिल पाएगा। आपका पहली और दूसरी शिफ्ट में अगर एग्जाम हो गया, अगर हमारा एग्जाम चार से पाँच दिन के बाद होता, दस दिन के बाद में होता, तो हमें कई सारे नंबरों का प्रॉफिट हो जाता। हो सकता है कि आपके इक्यासी नंबर आ जाएँ, अस्सी नंबर आ जाएँ और आप दो नंबर से फेल हो जाएँ, तो फिर आपको काफ़ी ज़्यादा ये चीज़ सोचने के ऊपर मजबूर करे कि कि अगर हमने थोड़ा सा लेट अगर अपना फॉर्म भरा होता तो हमारे जो हैं बयासी से पचासी नंबर आ जाते, क्योंकि हमको तब तक ये मालूम हो जाता कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आ रहे हैं और हमने अपनी ये पढ़ाई कर ली होती। तो चलिए अब आपकी मर्ज़ी है, अगर आप पहले दिन फार्म भरना चाह रहे हैं तो ज़रूर भर सकते हैं, क्योंकि आपको अगर नज़दीक में एग्ज़ाम सिटी चाहिए है तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ एक दिन में ही आपकी नज़दीकी एग्ज़ाम सिटी भर जाएगी। आप आराम से फार्म भरिएगा, दो तारीख में, तीन तारीख में, तो भी आपको नज़दीकी एग्ज़ाम सिटी मिल सकती है। चलिए और देखिए आपके पास में वैलिड ईमेल आईडी एक होनी चाहिए। आपके पास ऐसी ईमेल आईडी होनी चाहिए कि जो आपकी वैलिड हो, चलती हो। साथ साथ में आपका एक चालू मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसके ऊपर आपकी ओटीपी या फिर जो मैसेज भेजा जाए सीबीएसई की तरफ से वो आपके पास में आ सके। उसके बाद आपके पास में एक ऐसा आईडी प्रूफ होना चाहिए जो कि जहाँ पे आप रहते हैं वो जानकारी, आपका नाम और आपके पिताजी का नाम सब कुछ अच्छे तरीके से लिखा हो। आइडेंटिटी प्रूफ कैसा होना चाहिए, बहुत ही डिटेल्ड में रहना चाहिए, जिसमें आपका पासपोर्ट आता है, आधार कार्ड है, वोटर आईडी है, राशन कार्ड है आदि, ये सब चीज़ें आपके पास, अगर इनमें से कोई भी चीज़ आपके पास में है तो आपका जो जब आप फॉर्म सबमिट कराएंगे तो वहाँ पे हो सकता है आईडी मांगेगा कि आधार कार्ड नंबर आप सबमिट कर दीजिए, पासपोर्ट नंबर सबमिट कर दीजिए। तो जो भी चीज़ आपको लगानी है वो आईडी आपके पास बिल्कुल सही होनी चाहिए। और जो मोस्ट होती है वो शायद आधार कार्ड जो है अगर आप लगा देंगे तो उसके बाद में और कुछ नहीं मांगेगा। लेकिन कई बार हम देखते हैं कि वोटर आईडी जो है ये सबमिट नहीं हो पाती हैं सही से, क्योंकि इनके जो नंबर होते हैं वो सही से नहीं दिए होते हैं और या तो फिर कोई ना कोई दिक्कत ज़रूर होती है। लेकिन जो आपका आधार कार्ड है अधिकतर लोगों ने अब तक सही करा लिया, जिन लोगों ने एक दो बार CTET दिया होगा उनका सबका बिल्कुल सही होगा, करेक्शन भी करवा लिया होगा। जिनका नहीं है वो लोग अभी भी सही करवाने, अभी भी काफ़ी टाइम है, आठ से नौ दिन में आधार कार्ड सही होके आ जाता है। आगे दिया है स्कैन इमेज, यानी कि आपकी एक फ़ोटो होनी चाहिए जो कि स्कैन की हुई होनी चाहिए और साथ में आपके सिग्नेचर भी होने चाहिए स्कैन किए हुए। उसके बाद में दिया है कक्षा दस और बारह का एजुकेशन डिटेल आपके पास में होनी चाहिए। जब भी आप अपना फार्म भरने के लिए जाएं तो आपके पास में कक्षा दस और बारह के आपके रोल नंबर और आपका जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपके पास होना चाहिए। आपने किस विद्यालय से किया था शायद ये भी पूछ सकता है, और साथ साथ में ग्रेजुएशन के डिटेल भी आपके पास में रहनी चाहिए। उसके बाद दिया है डेबिट अथवा क्रेडिट कार्ड। अगर आपको अपने आप ही अपना फार्म भरना है, ऑनलाइन करना है, तो लास्ट में अपने आप ही आपको पेमेंट भी अपना कटवाना पड़ेगा। तो आपके पास में ऐसा अकाउंट होना चाहिए जिसमें कि चालू अकाउंट जिसका आपका कोई भी कार्ड बना हो, डेबिट या क्रेडिट कार्ड, जिससे आप अपना पेमेंट हज़ार रुपये और बारह सौ रुपये जो आपकी फ़ीस है दोनों फार्म की, वो आराम से कटवा सकते हैं। तो ये थी एक जानकारी आपका। देखिए फ़ोटो का जो साइज़ है आपका, उसकी जो लेंथ है यानी कि इसकी जो ऊंचाई है वो आपकी साढ़े चार है और जो इसकी वेथ है वो कितनी होनी चाहिए, साढ़े तीन होनी चाहिए। तो कहने का मतलब है कि ये आपको इस प्रकार से एक अपनी नई फ़ोटो खिंचवा लेनी है जिसका साइज़ दस के बी से लेकर के सौ के बी तक मान्य किया जाएगा। जब आप अपनी फ़ोटो अपलोड करेंगे अपने फार्म में तो उसके उसका जो साइज़ है वो दस के बी से लेकर के सौ के बी तक का होना चाहिए और जिसका डायमेंशन है वो तीन और साढ़े चार का होना चाहिए। उसके बाद जो आपके साइन रहेंगे उसका जो साइज़ है वो तीन के बी से लेकर के तीस के बी तक का मान्य किया जाएगा और जो इसका डायमेंशन है वो साढ़े तीन से डेढ़ का मान्य किया जाएगा। इस प्रकार से आपको स्कैन करके अपने पास में पहले से ये सारी चीज़ें रख लेनी है। अगर आपको पहले दिन ही अपना फार्म भरना है तो अन्यथा आप आराम से फार्म भरेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप अपने जब आप फार्म भरेंगे उसके साथ साथ में भी ये सारे कार्य करते हुए अपना फार्म भर सकते हैं। लेकिन अगर आप पहले से ये सारी चीज़ें करके रख लेंगे तो आपका लोड जो है कम हो जाएगा। मान लीजिए आप जिस वक्त फार्म भर रहे उसी वक्त आपको पता चल रहा है कि आपके आधार कार्ड में जो नाम है उसमें करेक्शन करवाना था, इतने दिनों से हम सोच रहे थे करवाएंगे लेकिन अभी तक हुआ नहीं है, तो आपको दिक्कत हो सकती है कि आप फिर पंद्रह से बीस दिन के बाद में आप अपना फार्म भर पाएंगे। हो सकता है कि जब तक आपके आसपास के सारे एग्जाम सिटी भर जाएँ। तो आप अभी अपना चेक कर लीजिए आईडी, मतलब कि जो आपकी ईमेल आईडी है वो आपकी बनी हुई है, एक्टिव है, इसका आईडी पासवर्ड क्या है, आपका मोबाइल नंबर एक्टिव है या फिर नहीं है। अगर आपको अपने आप भरना है तो वो कार्ड आपका चालू है या फिर नहीं है। अगर आप अपना फार्म अपने नज़दीकी जनसेवा केंद्र से भी भरवाने जाते हैं तो अभी आपको वहाँ पर ये सारी चीज़ें आराम से देखनी है। एक बार फार्म भरने के बाद में पूरा फार्म आपको चेक करना है, अपना नाम चेक करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक करनी है, अपने हाई स्कूल और बारहवीं के रोल नंबर और जो आपका सर्टिफिकेट नंबर है वो चेक करना है, अपने पिताजी का नाम चेक कर लेना है। ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कई बार कई सारे लोग इन सब चीज़ों के चलते एग्जाम से वंचित हो चुके हैं, वहाँ पर रोते हैं खड़े होकर के कि सर मेरा जो है नाम गलत हो गया, इसके लिए क्या करें, ये गलत हो गया, वो गलत हो गया। कई सारी दिक्कतें होती हैं। इससे बढ़िया है कि हम लोग पहले से ही अपना सब कुछ एक्टिव करके रखें और आराम से अपना एग्जाम दें और एक बार में अपना CTET क्रैक करें। तो ये एक जानकारी थी, कई सारे लोग लगातार पूछ रहे थे EWS का कोई फ़ायदा मिलना है, तो इसमें कोई भी आरक्षण नहीं मिलेगा, सीधी बात यह है। तो आप लोग मेहनत करते रहिएगा, लगातार क्लास लीजिएगा, बहुत अच्छी अच्छी क्लासें लगातार आपके लिए हमारे चैनल पे पढ़ रही हैं, तो आप उनको करिएगा, नोट्स अपने तैयार करिएगा। और जिनको नोट्स बाय करने हैं वो लोग Masters adda the Learning App से अपने नोट्स भी बाय कर सकते हैं, जिनकी कीमत सौ सौ रुपये रखी गई है। तो चलिए मिलेंगे अगली क्लास में, जब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।